बोश्पुरी लोक गाई का मनीशा स्रिवास्तव की प्रसिद्धी दिनों दिन बढ़ती जा रही है लोक गाई का मनीशा जी की बहतरी नवाज को सुनने के बाद संगीत प्रेमी बार बार उनके मकमली और दिलकश स्वर को सुनना चाते हैं यही वज़य है कि लोक गाई का मनीशा जी को देश के तमाम हिस्सों से स्टेज शो करने के लिए बुलाया जाता है एक तरव जहां मनीशा जी की गाईकी में कुछ अलग खुश्बू है तो वहीं उनके गानों में जो सबसे बड़ी खुबी है वो है उनके गाने अशलीलता से कोसो दूर होते हैं साफ सुत्रे गाने को अपनी अवाज देने वाली मनीशा जी की तारीफ भी इसलिए जादा होती है क्योंकि उनके गानों में लस मात्र भी अशलीलता नहीं होती यहीं खुबी मनीशा को बाकी भोशपुरी सिंगरों की कतार से एकदम अलग पंक्ती में खड़ा करती है मनीशा जी के बारे में ये कहना कते ही गलत नहीं होगा कि वो अपनी मधुर अवाज के जरिये भोशपुरी में व्याप्त अशलीलता के खिलाफ मोहीम चला कर लोक गाई की लोकशेली और लोग गीतों को सनरक्षन देकर उन्हें लोगों तक पहुँचाने का बेहद काम कर रही है वैसे आपको ये भी बताते चलें कि मनीशा जी भोशपुरी संगीत जगत की ऐसी पहली गाईका है जिन्होंने बकाइदा भोशपुरी में व्याप्त फोहडता और अशलीलता के खिलाफ मोर्चा समाला हुआ है इसी कोशिश के तहट मनीशा जी साफ सुत्रे लोग गीतों के जरिये समाज को फिर से सुरों की चासनी में डूबे हुए मीठे गीत सुना रही है वाकई मनीशा जी की इस पहल को सलाम किया जाना चाहिए क्योंकि उन्होंने भोशपुरी संगीत को एक नई दिशा देने के लिए इतनी बड़ी पहल जोकी है नेक्स नाइ नियुजरों से ममता की रिपोर्ट